हेलो स्टूडेंट वेलकम टू माई चैनल मैथ फोर किड्स आज हम करेंगे वर्ड प्रोग्लम और एक्सरसाइज बन फोर पॉइंट पॉर क्या हमें सहीं से इंगलीग्स को समजना होगा और उसमें क्या दिया हुआ है वो सब हमें समझने की जरू दोती है उनको हमें केरफुली पढ़ना होता है वोरे सेंटेंस को कि ईगर पूछ रहे हैं तो आईए हम यह questions करते हैं 4.4 के यहाँ पर देखिए यह गया हुआ है नेहा सीमा एंडरीता बोड 420 एंड 105 यानि की 420, 105 एंड 215 मैंगो रेस्पेक्टिवली हाँ मैंगो इसमें नेहा सीमा एंडरीता ने यह इतने यह मैंगो खरीदे यह नंबर्स दियोए है नेहा ने 420 सीमा ने 105 एंडरीता ने कितने खरीदे 215 अब यह पूछ रहा है इसमें how many मैंगोs did they buy in all यानि सभी ने कितने मैंगो खरीदे तो इसके लिए हमें क्या करना होगा हम इन सब को add करना होगा कि सबके अलग अलग हैं उनको हमें एक साथ add करना होगा तो किस तरह से हम add करेंगे यहां पर देखिए अगर दो करेंगे हैं यहां पर देखिए यहां पर देखिए इस सीवने कितने खरीदे सीमा ने यहाँ पर कितने खरीदे यह नेहा का करेंगे नेहा ने कितने खरीदे नेहा बोट मैंगो मैंगोस 4 20 सीमा ने सीमा बोट कितने खरीदे 105 अब हमें किसका लगाना है रीता गा रीता के मैंगो को लिखना है यहाँ पर उसने कितने खरीदे 215 यहाँ पर देखिए हमने इनका सबका अलग अलग लिख लिया है नेहा के मैंगो लिख लिए सीमा के मैंगो और रीता के अब हमें क्या करना होगा इनको सबको एड करना होता है 55 कितना होता है 10 होता है और 2 फिर हमने 1 को हमने यहाँ पर कहरी रख दिया है 2 1 3 प्लस 1 4 होता है 4 1 5 प्लस 2 कितना हो गया 5 प्लस 2 7 तो कितने खरीदे उन्होंने सबने दे दे बाई बाई इन ओल कितने हो गया 740 कितने खरीदे सबी ने 740 मेंगोज ओ इस तरह से हम वल्ट प्रोब्लम इस तरह से हम इनको सॉल्ट करते हैं यहाँ पर देखे सेकेंड वाला कॉस्चन है यह है बी वाला आप बुक सेल्प कंटेंस 2,135 बुक्स on the top 215 बुक्स in the middle and 1,325 बुक्स at the bottom self how many books are there in all यहाँ पर आपको बताना है कि एक बुक सेल्प है उसमें जो कंटेंस है उसमें कितने 2,135 बुक्स सबसे टॉप में रखी हुई है और 215 बुक्स in the middle में यानि बीच में रखी हुई है और अलमारी जैसे होती है self बना लेते हैं बुक्स के लिए उसमें जो सबसे टॉप में कितनी रखी हुई है 2135 और मिडल में कितनी रखी हुई है 215 यानि कि बीच में middle मतलब बीच में and 1324 बुक्स at the bottom यानि कि सबसे नीचे वाली self में रखी हुई है how many books are there in all नो हम क्या पर मिडल में देखे मिडल में कितनी रखी हुई है middle में है 215 और bottom में कितनी रखी हुई है आपर bottom में है bottom में रखी हुई है 1324 अब इनको हमें सबको क्या करना होगा plus करना होगा add करना होगा अब हमें यह भी ध्यान ना करना होगा कि once के नीचे once का होना चीए tens के नीचे tens और hundred के नीचे hundred और thousand के नीचे thousands नमबर लेगे अब इनको सबको हमें क्या करना होगा add कर लेंगे 6 5 कितने होते हैं 11 होते हैं 11 प्लस 4 15 15 का हम यहाँ पर 5 लिख लेंगे 5 5 1 6 1 7 7 2 9 यहाँ पर 3 2 4 3 2 5 5 प्लस 3 कितना हो गया 8 2 प्लस 1 कितना हो गया 2 प्लस 1 कितना हो गया 3 तो इस तरह से हम यह बर्ड प्रूम कर पहले हमको sentence को समझना है कि वो क्या कह रहे है questions को समझना होगा तभी हम उसे कर पाएंगे कि उसमें क्या पूछ रहा है